हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे पेड़े की रेसिपी। ये पेड़े खाने में बहुत ही स्वादिष्ट हैं, सिर्फ तीन चीज़ों से मिलकर बनी है। इस पेड़े को मैदे से बनाया है। मैदे के पेड़े खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं। I hope आपको पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स, आइए देखिए इस रेसिपी को कैसे बनाते हैं। गैस पे एक पैन चढ़ाएंगे और इसमें डालेंगे एक तिहाई कप घी। घी को गर्म होने देंगे। जब घी अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें ऐड करेंगे एक कप मैदा। मैदा और घी मिक्स करेंगे आपस में। मिक्स करते हुए दोनों चीज़ों को भुनेंगे। तो पहले अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसके बाद लो फ्लेम पे हम इसे सात से आठ मिनट तक लगातार चलाते हुए भुनेंगे। गैस का फ्लेम बीच में एक भी जगह पे हाई नहीं करेंगे, नहीं तो मैदा जल जाएगा। अब हम इसे भुनते हैं। जैसे जैसे मैदा भुनता जाएगा इसमें से घी छूटने लगेगा और ये हल्का होने लगेगा, एकदम फ्लफी हो जाएगा। तो यहाँ पे लगातार चलाते हुए हमने मैदा को भून लिया है। अब इसमें से हल्की हल्की खुशबू आने लग रही है। इससे पता चलता है कि मैदे का कच्चापन खत्म हो गया है और अब ये अच्छे से भुन गया है। आप यहाँ पे देखिए कितना हल्का हो गया है, घी किनारे से छूट रहा है और एकदम फ्लफी होने लग जाता है। तो अब यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं। मैदा अच्छे से भुन चुका है। तो अब हम इसे ठंडा होने देंगे। जब ये अच्छे से ठंडे हो जाएंगे तो हम इसके पेड़े बना लेंगे। तो अब गैस का फ्लेम बंद कर दिया है और इसे ठंडा होने देते हैं। अब यहाँ पे ये देखिए अच्छे से ठंडा हो चुका है। स्पैचुला से हम इसे एक बार मिक्स कर लेते हैं। मिक्स कर लेने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे चीनी का पाउडर। आप यहाँ पे चीनी को पीस के या फिर बुरा या तगार कुछ भी इस्तेमाल कर लें। आधा कप चीनी का पाउडर डालने के बाद इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर भी डाल देते हैं, जिससे कि टेस्ट अच्छा हो जाएगा। और सभी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पे स्पैचुला से ये अच्छे से मिक्स नहीं होगा तो हम इसे हाथ से ही मिक्स कर लेते हैं ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पे स्पैचुला हटा के मैं इसे हाथ से ही मिक्स कर रही हूँ। ये देखिए, इसके बाद हम पेड़े बनाएंगे। तो यहाँ पे पेड़े बनाने के लिए कुछ भी नहीं करना है, बस जिस साइज़ का पेड़ा बनाना है उतना मिश्रण हाथ में लेके इसे ऐसे गोल करेंगे। गोल करने के बाद चिपटा कर लेंगे। अगर किनारे पे दरार है तो उसे चिकना कर लें और ऐसे पेड़े का शेप दे देंगे। ये देखिए, दबाने पे ये बिल्कुल भी फट नहीं रहा है, ये बहुत ही सॉफ्ट बने हैं। तो एक और बना के मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, बहुत ही बढ़िया बनता है और खाने में तो स्वादिष्ट है ही। तो ऐसे हाथ पे लेके इसे गोल करके इस तरह से पेड़े का शेप दे देंगे। तो यहाँ पे एक एक करके हमने सारे पेड़े बना के तैयार कर लिए हैं। बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही सॉफ्ट, मुंह में जाते ही घुल जाने वाले पेड़े बनके तैयार हो गए हैं। इसके ऊपर ड्राई फ्रूट्स लगा देते हैं। तो यहाँ पे मैं पिस्ता लगा रही हूँ, देखने में और भी ज़्यादा सुंदर लगेंगे। सिर्फ तीन चीज़ों से मिलकर बनी है ये रेसिपी। खाने में स्वादिष्ट तो है ही, बनाने में आसान है। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।